Good morning class, this is Dhara Shrivastwa, your English teacher. Students, हम जो चाप्टर पढ़ रहे थे, The Gulliver Travels, and we have done it. A few of its exercises are left, rest, most of the exercises have been completed. I guess आपको समेज में आ गया होगा, किसी को कोई doubt है, तो मुझसे अभी भी पूछ सकते हैं, मैं यहाँ पर आपकी help करने के लिए हूँ. आज हम जो section discuss करने वाले हैं, जो हम सीखने वाले हैं, वो है punctuation, punctuation क्या होता है, जब भी हम कोई sentence लिखते हैं, तो हम उसमें कुछ symbols, कुछ signs का use करते हैं, आप रोजी पढ़ते हैं sentences, तो आप कभी आप question mark देखते हैं, ठीक है, हम कोई question पूछते हैं, उसके end में question mark लगाते हैं हम full stop सीखते हैं, कोई sentence complete हूँ, हम उसमें full stop लगा दिये, हम comma सीखते हैं, अगर कोई sentence, दो का sentence आपस में join हो रहे हैं, या consecutive हैं, तो हम उनके बीच में comma का use करते हैं, semi colon, colon, apostrophe, exclamation, यह सारे marks हैं, जो हम daily use क्या करते हैं, आज मैं आपको पहले बता दूँ कि हर marks की क्या importance है, full stop की अगर हम बात करने, तो जबे भी कोई sentence end होता है, कोई sentence खतम होता है, तो हम वहाँ पर full stop लगाते हैं, हम कोई sentence start करते हैं, तो हम उसको capital letter से start करते हैं, small letter से start नहीं करते हैं, थर्ड हम कॉमा लगाते हैं अगर हम दो sentence एक साथ लिख रहे होते हैं उन दोनों sentence के बीच में हम कॉमा लगाते हैं question mark लगाते हैं जिसे कि आप देखते हैं कि लिखा रहता है i would i apostrophe sign and d इसका मतलब होता है i would या इससे पर ज़्यादा easier example है हमारे पास don't हम बोलते रहते हैं don't do this या don't do that यह जो sign लगा है इसे हम apostrophe का sign कहते हैं ठीक है इस पर ठीक से draw नहीं हो रहा है यह जो sign होता है यह apostrophe का sign होता है this sign यह जो मैंने blue color से कर दिया इसको हम apostrophe का sign कहते हैं तो यह जब sign यहाँ पे लग जाता है तो यह sentence को इस 워रड को sign ने contract कर दिया apostrophe का a guess यहां होता है Makes apostrophe का होता है position show करने में जब कोई समान किसी व्यक्ति के द्वारा own किया जाता है या किसी व्यक्ति का होता तो उस व्यक्ति का वो समान हैंगी जब हम बताते हैं कि सेंटेंस में तो हम apostrophe का यूज करते हैं जैसे हम बोल दे कि this is my sister's dog my sister's sister's s-i-s-t-e-r apostrophe s sisters मतलब sister का dog मेरी sister का dog है तो sisters apostrophe लगा के हमने s लगा दिया इसका मतलब यह हो गया कि sister क्या करती है पजल्त करती है ist dog को sister is dog को रखती है sister का यह dog है तो हम समझ गए कि apostrophe का यूज्ज दो जगे करते हैं एक जब हम संटेंस को या वर्ड को का रटंट करते हैं तब और जब हम position दिखाते हैं कि क्या समान किसका है किसको belong करता है तब हम apostrophe का use करते हैं जतना जादा आप इसको examples में use करेंगे उतना जादा आपको इसके uses समझ में आते जाएंगे So now, देखिए हमारे सामने एक letter का portion दे रखा है यहाँ पर इसको पढ़ते हैं Dear Samir, कॉमा लगा दिया है आगे कह रहा है I am sending you a photograph of my newest pet Frisky is a bulldog and a very playful puppy By next summer, he should be old enough to go with us on our long walks I am sure you are looking forward to seeing him, I know you will like him, warm regards Sanju देखिए, यह स्पूरे जो भी हमने पढ़ा यह sentence इसमें कहीं भी ना full stop है, ना कॉमा है, ना कुछ है तो ऐसा हम जब लिखते हैं तो यह गलत होता है हमें sentences में कहां pause लेना है, कहां रुखना है, कहां पे विराम देना है, कहां पे कम देर के लिए रुखना है, कहां पे साबा देर के लिए रुखना है और हमें sentences start करना है, तो हमेशा हमें capital letters से start करना है, यहां पर small letter का यूज़ कर रखा है तो अगर हम ऐसे लिखते हैं तो यह wrong है इसे गलत माना जाता है सही तरीका क्या होता है लिखने का सही तरीके में हम हमेशा ही capital letters का use करते हैं dear लिखा तो हम d e a r लिखेंगे i लिखा तो हम capital i use करेंगे sentence complete हो गया तो हम यहाँ पर full stop लगा देंगे pet के बाद full stop के बाद फिर जब हम नया sentence start करते हैं तो फिर हम capital का use करेंगे frisky किसी का भी नाम होता है उसका हम capital से start करते हैं यह कुछ basic है जो कि मैं आपको भी इसका सही form example लिखकर कि आपको दिखा दूगी कि आपको कहां पर क्या लगाना है कहां पर क्या mark punctuation mark use करना है वैसे ही जब आप समझ जाएंगे तो फिर आपको six section है यह भी दिख रहा है यहाँ पर भी आपको punctuation का use करना है सबसे पहले तो आपको start करना है हमेशा capital letters से और जहां भी आपको रुकना है थोड़ा सा pause लेना है वहाँ पर आप comma लगाएंगे और जहां भी आपको sentence end होता है वहाँ पर आप full stop लगाएंगे यह section I hope आपको समझ में आ गया होगा मैं इसका लिख करके आपको एक और तरीके से समझा दूंगी इस video में is not quite possible मैं board kim help से आपको समझा दूंगी आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं यह चीज़ें आपको find out करनी है तेखिए सबसे बड़ा जायंट जायंट मींज बड़ा huge सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा जायंट बड़ कौन से होती है we all know कि सबसे बड़ी बड़ होती है जायंट लैड अनिमल जामीन पर चलने वाला जानवर जाहिए जोकी जो सबसे बड़ा हो तो हमसे बड़ा जानवर हमें सबसे पर रहे दिखता है कौन ऐलेफंट डर अब बताना है कि वाटर में रहने वाल रिउन रंपारल वइसे ही। तरहा ही आप देखिए पुरिया पान वहने ऊपना रावर करता है। सबसे बडा मर्क आमधे में पमार ने Supple 2 संब कर्गोडार और अफनील cannes इसारा बड़ करते हैं तो और ज़र्द नामधे मैं तो ये custom अब लिस्क्री पर अपन संब लीजर्ट से कामधी नाष्ट छिपन गोगव में पर शियर्परी Jaco यह आपका टास्क है अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमें राइटिंग सेक्शन में हमें क्या लिखना है हमें सबसे तेखिए यहां पर लिख रखा है कि यू वोक अप वन मॉनिंग आप एक सुबह उठे एंड फाउंड यूर्सल्फ इन फाउंड यूर्सल्फ इन द यू रखिए आपको लिखना है एक पर अगर आप उनकी लैंड में पहुच गए आप ऐसी जगह पहुच गए जहां पर हर एक लोग आप से चोटे हैं आप अगर ऐसी जगह पर पहुच गए तो आप क्या करेंगे आप कैसे खाएंगे उनकी प्लेट बहुँच चोटी होग यह सारी एक्स्पिरियंसेज आप इस पाराग्राफ में लिख करके मुझे जरूर दिखाएंगे ना इसके साथ ही हमारे चाप्टर फिनिश होता है यह करके आप मुझे वर्क एस पॉसिबल दिखा देंगे कोई भी डाउट है इस चाप्टर में आप मुझे पूछ सकते हैं पंक्टुएशन के लिए मैं एक अनदर वीडियो बनाने वाली हूं आपको दिखाऊंगे आप उसके अकॉर्डिंग यह सौल करेंगे और पंक्टुएशन का सही इस्तमाल राइटिंग में जरूर करेंगे ओके तुस इस आल फॉर तुदे नेक्स क्लास में फिर मिलते हैं सब तक अपने घर पे रहिए पढ़ते रहिए वक्ट टाइम प्ले कंप्लीट कर रहिए कोई दाउट हो तो मुसे पुछते रहिए थैंक्यू क्लास